Hello guys, welcome back to my channel Tanu Arts Vlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सुंदर डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ फोर कलर ऊन में। देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन है। देखिए इसमें फोर कलर ऊन है, वाइट, ग्रीन और येलो और ब्लू से बना है ये डिज़ाइन। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन। आप इसे baby sweater, ladies sweater, cardigan, आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए ये आपका फोर रो का डिज़ाइन है। आपको टू कलर, आपको फोर रो बीनना है बॉर्डर के बाद। जैसे देखिए यहाँ पे वाइट और ग्रीन है तो आपको वाइट और ग्रीन फोर रो कंप्लीट करना है। फिर आपको वाइट और येलो फोर रो कंप्लीट करना है। फिर ब्लू भी आपको फोर रो कंप्लीट करना है, वाइट और ब्लू। देखिए इस तरीके से आपको बनाना है। फिर आपका यही रिपीट होता जाएगा ऊपर भी। देखिए चलिए अब मैं आपको ये डिज़ाइन बनाकर सिखाती हूँ कि ये कैसे बना है और आप ये डिज़ाइन कैसे खुद से बनाएंगे अपनी प्रोजेक्ट में। देखिए इसका फ्रंट साइड और बैक साइड देखिए इस तरीके से आएगा। ये आपका ग्राफ है। अगर आप मेरी इस चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं, मैं आपके लिए पर डे नई डिज़ाइन लेकर आती हूँ। तो आप ऐसे ही न्यू डिज़ाइन सीखने के लिए मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब मैं आपको ये डिज़ाइन बनाकर सिखाती हूँ। देखिए आपका बॉर्डर के बाद बैक साइड से स्टार्ट होगा। तो देखिए मैं आपको इसी पे बताने वाली हूँ। देखिए आपको फोर रो बीनना है टू कलर के ऊन से। आपको फोर रो रिपीट करते जाना है। देखिए आपको फर्स्ट रो में फर्स्ट फंदे को वाइट से बीनना है। थ्री फंदे को आप वाइट से बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको वाइट से बीनना है। देखिए ये आपका बैक साइड है, तो आपको बैक साइड से टोटल फंदे को उल्टा बीनना है। देखिए, फिर आपको फाइव फंदों को ग्रीन से बीन लेना है। देखिए, ग्रीन से बीन कर आपको फाइव फंदे कंप्लीट करना है और थ्री फंदे आपको वाइट बीनना है। देखिए, इस तरीके से आपको बीनना है। फिर आप वाइट से बीन लीजिए। देखिए, थ्री फंदे आपके वाइट, फिर आपको फाइव फंदे ग्रीन से बीनना है। देखिए, इस तरीके से बीन लीजिए। देखिए, ऐसे ही आपको रिपीट करते जाना है। फाइव फंदे ग्रीन और थ्री फंदे वाइट। देखिए, जब आप कलर चेंज करेंगे तो देखिए यही आपको फाइव फंदों में, जैसे फाइव फंदे आपके ग्रीन है तो आपको दोनों साइड के देखिए वन वन फंदे ग्रीन येलो से बीनना है, बीच के थ्री फंदे आपको वाइट से बीनना है। देखिए जैसे इसमें है, मैं भी आपको कलर चेंज करके ही बता रही हूँ। फर्स्ट रो जैसे देखिए यहाँ पे आपका नीचे का ब्लू फंदा है तो आपको ऊपर वन फंदे ग्रीन करके बनाए हैं। देखिए, और थ्री फंदे वाइट के आपको ग्रीन से बीना गया है। और फिर आपको ये फंदे को भी ग्रीन से बीन लेना है। फिर आपको थ्री फंदे वाइट से बीनना है। देखिए बीच के फंदे, फिर आपको साइड वाला देखिए ग्रीन से बीनना है और थ्री फंदे वाइट आपको पूरा ग्रीन से बीन लेना है। देखिए, और ये आपको वन ब्लू फंदे भी आपको ग्रीन से बीनना है, तब आपका फाइव फंदा ग्रीन बन रहा है। देखिए, फिर देखिए आपका लास्ट में टू फंदे हैं ब्लू, तो आपको टू फंदा वाइट से बीन लेना है। देखिए ये आपका फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया। सेकेंड रो देखिए, आपको सेकेंड रो में फर्स्ट के देखिए इस साइड से आपको बैक साइड से लास्ट में टू फंदे वाइट था तो आपको फ्रंट साइड से सेकेंड रो में फर्स्ट टू फंदे आपको वाइट है तो आपको वाइट से बीनना है। फिर आपको फाइव फंदे ग्रीन को देखिए इस तरीके से उल्टा बीन लीजिए और वाइट फंदे को आपको सीधा बीनना है। फिर आप ग्रीन ऊन को पीछे कीजिए, फिर वाइट फंदे को आप सीधा बीन कर कंप्लीट कर लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको बनाना है। देखिए इस तरीके से आपको सेकेंड रो पूरा कंप्लीट करना है। ग्रीन फंदे को बीनना है, ग्रीन ऊन को आगे करके आपको बीन लेना है। देखिए फिर ऊन को पीछे कीजिए, फिर वाइट फंदे आपको सीधा बीनना है। देखिए अगर आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम हो रहा हो तो आप comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी। देखिए फिर आपको वाइट फंदे बीनना है। ऐसे ही आपका सेकेंड रो कंप्लीट होगा। देखिए लास्ट में देखिए आपको थ्री फंदे वाइट है तो आपको थ्री फंदे वाइट बीन लेना है सीधा। देखिए आपका सेकेंड रो कंप्लीट हो गया है। थर्ड रो देखिए, थर्ड रो में आपको जैसे फर्स्ट रो बीने हैं वैसे ही आपको थर्ड रो बीनना है। देखिए पीछे से सारे फंदे को आप उल्टा बीन लीजिए। जो आपका वाइट से बीना हुआ फंदा है उसे आप वाइट से बीन लीजिए, जो आपका ग्रीन से बीना हुआ फंदा है उसे ग्रीन से बीन लीजिए थर्ड रो में। देखिए इस तरीके से आपको थर्ड रो कंप्लीट करना है। देखिए आपका थर्ड रो पूरा हो गया। देखिए आपको लास्ट में टू फंदे हैं तो आपको टू फंदे वाइट से बीन लेना है। देखिए थर्ड रो आपका कंप्लीट हो गया। फोर्थ रो देखिए, आपको फोर्थ रो फ्रंट साइड से बीनना है। वाइट फंदे को आप वाइट से बीन लीजिए सीधा, और ग्रीन फंदे को आप ग्रीन से बीन लीजिए। उल्टा बीनना है लेकिन ऊन आगे करके। देखिए फाइव फंदे आपको ग्रीन से बीनना है। देखिए और थ्री फंदे आपको वाइट बीनना है। देखिए फिर ऊन को पीछे कीजिए, फिर आपको वाइट फंदे को सीधा बीन लेना है। देखिए इस तरीके से। देखिए आपको ऐसे ही रिपीट करना है। देखिए इस तरीके से आपको बनाना है।
देखिए आपका फोर्थ रो भी पूरा हो गया। लास्ट के आपको थ्री फंदे वाइट से बीनकर कंप्लीट करना है। देखिए इस तरीके से आपका फोर रो कंप्लीट हुआ है। वैसे ही आपको कलर चेंज करके आपको बनाना है। अब ऊपर आपको येलो से बनाना है। देखिए ये आपको बीच के ग्रीन के बीच के आपको थ्री फंदे वाइट से बनाना है। और देखिए आपको एक इस साइड का आपको ग्रीन फंदा और एक इस साइड का और बीच के थ्री फंदे वाइट के आपको येलो से कंप्लीट करना है। देखिए अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और comment करके बतलाइए कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। और अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए thank you so much.